हेलो दोस्तों, तो Power Plant का हम एमसीक्यू करने वाले हैं। ये पार्ट नंबर 3 है। तो हम पहले दो पार्ट करा चुका हूं, अगर आपने नहीं देखे हो प्लीज वो देख लेना। ओके, तो हम स्टार्ट करते हैं। Commercial source of energy are. तो कमर्शियल सोर्स एनर्जी का कौन कौन सा है, इसमें से ए बी सी डी हमारे पास ऑप्शन है, प्लीज जल्दी से देख लीजिए। तो हमारे पास कमर्शियल की बात की है तो हमारे पास fossil fuel, hydro power and nuclear power, ये कौन से हमारे पास कमर्शियल वाले हैं। So B is the right answer. In India largest thermal power, power station is located at. तो हमारे पास थर्मल पावर स्टेशन सबसे बड़ा कहां पर है? ओके, तो वो हमारे पास है चंद्रपुर में। चंद्रपुर में हमारे पास सबसे बड़ा है। और देखिए न्यूक्लियर Power Plant पे भी क्वेश्चन बहुत आते हैं। और इसमें अगर आप बात करें थर्मल की, थर्मल के क्वेश्चन जो पूछे जाते हैं वो आपको मेगावाट के बारे में पूछे जाते हैं कि जैसे मैंने आपको बताया था कि 500 मेगावाट जो है वो कॉमनली यूज में है। थर्मल की बात कर रहा हूँ, ओके, कोयले वाली थर्मल की बात कर रहा हूँ। जो न्यूक्लियर वाले हैं उनकी पोजीशन मतलब कहाँ कहाँ पे इंडिया में है वो मेन पूछते हैं, तो वो भी देख लेते हैं। अगर हम वो चीज़ देखना चाहते हैं तो आगे चलते हैं, यहाँ पे देखते हैं। तो ये इंडिया में अगर बात करें तो हमारे पास अलग-अलग जगह पे है। तो यहाँ उत्तर प्रदेश में अगर देखें तो नरोरा नाम से नरोरा एटॉमिक पावर स्टेशन है। यहाँ पे हम देखें तो राजस्थान में, तो ये देखिए राजस्थान में ये है पोजीशन, ठीक है। ये है काकरापुर, ये महाराष्ट्र में है। तारापुर ये महाराष्ट्र में है, नंबर 1 आपको पता है पहली बार ये बना था तो हमारा तारापुर में बना था। कैगा कर्नाटक में है, मद्रास है, ठीक है, मद्रास में है। और कुंडल सॉरी कुंडल कुलम, कुंडल कुलम न्यूक्लियर Power Plant है। तो ये, तो ये जो Power Plant है न्यूक्लियर Power Plant, ये इंपॉर्टेंट है, प्लीज इसको नोट कर लेना और इसी तरह बना लेना। तो ये जब हम डायग्राम इस तरह से बना लेते हैं तो इजी याद हो जाते हैं हमें। ओके, नेक्स्ट चलते हैं। हमारे पास the percentage O2 by weight in atmosphere air. तो भाई साहब दो पूछते होते हैं, बाय वॉल्यूम और बाय वेट। बाय वेट जो ऑक्सीजन है वो होता है 23%, 23%, और बाय वॉल्यूम जो है हमें पूछते हैं तो वो बाय 21% होता है। देखो वेट को इनको मैंने ऐसे याद किया है कि वेट जो है ना W, उसका वेट उसको घुमा देता हूं, मेरे दिमाग में ये चलता है कि W घूम गया पकड़ के, ठीक है, समझ सकते हो। मैंने इसको 3 बना देना है, हमारे मेरे दिमाग में ये चलेगा कि यार इसको कैसे करूं, तो उसको करने के लिए क्या करूंगा मैं, इसको करने के लिए मैं इसको घुमा दूंगा इस तरह से, ये घूम जाएगा, घूम के इधर आ जाएगा तो 3 बन जाएगा, तो मेरे दिमाग में आ जाएगा हाँ 23 है, तो दूसरा 21 हमें इजीली याद हो सकता है। ओके, नेक्स्ट देखिए the proper indication of incomplete combustion.
जब हमारे पास कोयले का कंबस्चन होता है तो वो इनकम्प्लीट है, तो वो कैसे पता चलेगा? तो भाई साहब वो वहां पे कार्बन मोनोऑक्साइड बनाना स्टार्ट कर देगा। क्या करेगा? Carbon monoxide. तो यहाँ पे कार्बन मोनोऑक्साइड देखिए, ये high carbon monoxide content in the flue gases at exit, carbon monoxide सबसे ज्यादा बनेगी। Okay, the main source of production of biogas, biogas main किससे बनती है? Human waste, wet cow dung, wet livestock waste, तो ऑल ऑफ the above, ये चारों से है तो हमें बायोगैस मिलती है, बायोगैस हमें मिलती है। Thorium breeder reactor are most suitable for India. तो थोरियम के बेस पे हमारे पास मोस्ट मतलब सूटेबल है। क्यों है इंडिया में सूटेबल? तो इसका रीजन क्या है, इनमें से चारों के ऑप्शन आप देख सकते हैं। These develop more power, its technology is simple, abundant of thorium deposit are available in India, these can be easily design. तो इसका राइट आंसर है कि इंडिया में यह सबसे ज्यादा मिलता है, थोरियम सबसे ज्यादा मिलता है, इसलिए इजीली अवेलेबल है, तो इसलिए इंडिया के लिए सूटेबल है। देखिए the overall efficiency of thermal power plant is equal to, और ये नंबर्स में मत जाना कि क्वेश्चन नंबर कितना है, क्योंकि मैंने भी कहीं ना कहीं से क्वेश्चन उठाए हैं, तो ये नंबर आप देखना मत कि वन टू थ्री कैसे चल रहे हैं, आप बस क्वेश्चन कर लेना। ओके, बीस क्वेश्चन होंगे इस वीडियो में, आपको इतना बहुत है। Okay, the overall efficiency of thermal power plant is equal to, तो वो किसके बराबर होता है? ओवरऑल ओवरऑल थर्मल एफिशिएंसी पूछ रहा है, ओवरऑल एफिशिएंसी। ओवरऑल एफिशिएंसी जो होती है वो रीजनरेटिव साइकिल एफिशिएंसी के बराबर होती है। रीजनरेटिव क्या होता है ये आपको पता है ना, हमारे पास क्या होता है कि हमें हीट इनपुट कम करना होता है। हीट इनपुट करने कम करने के लिए हम टरबाइन में से जो हमारे पास स्टीम निकल रही है उसको फीड वाटर में हम यूज कर लेते हैं, वो हमारे पास रीजनरेटिव होता है। ओके, तो अगेन एक बार मैं आपको बताऊं कि अगर आप JE की तैयारी करना चाहते हैं, कुछ जो स्टूडेंट ऐप में हैं उन्होंने तो ये ज्वाइन कर रखा है, जिन्होंने नहीं किया वो ज्वाइन कर सकते हैं। Fourteen in one combo, description box में लिंक दे रहा है, आप जल्दी से इसको ज्वाइन करिए ताकि आपके JE का एग्जाम क्लियर हो सके। ओके, नेक्स्ट देखते हैं Carnot cycle comprises of. Carnot cycle में क्या क्या होता है? तो भाई साहब इनमें से ऑप्शन है, आप दिमाग पहले आप लगा लिया करो, आप लगा लिया करो, फिर बाद में मेरा सुन लिया करो या पॉज कर लिया करो अपना सोचना चाहते हो तो। तो मेरे भाई अगर आप देखोगे तो मेरे पास कार्नोट साइकिल कुछ इस तरह का हम देखते हैं, इस तरह का देखते होते हैं ना, तो हमारे पास दो आइसेंट्रोपिक और दो हमारे पास आइसोथर्मल होती हैं। तो ये इसमें से अगर देखोगे तो आइसेंट्रोपिक दो, ठीक है, हमारे पास क्या है, दो आइसेंट्रोपिक, दो कांस्टेंट वॉल्यूम, ये तो गया।
दो आइसेंट्रोपिक, दो कांस्टेंट प्रेशर, ये भी गया, दो आइसोथर्मल और थ्री कांस्टेंट प्रेशर, ये भी गया, तो नन ऑफ द अबव। तो दो हमारे पास होती हैं आइसेंट्रोपिक, ठीक है, और दो हमारे पास होती हैं आइसोथर्मल। तो ये हमारे पास होता है किसमें, कार्नोट साइकिल में होता है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं रीजनरेटिव साइकिल थर्मल एफिशिएंसी। तो रीजनरेटिव अगर देखें तो उसमें थर्मल एफिशिएंसी क्या होगी, is always greater than simple Rankine, ठीक है, is greater than simple Rankine cycle thermal efficiency only when the steam is bleed at the particular pressure, is same as, uh, as simple Rankine cycle thermal efficiency, is always less than simple. तो ये हमारा, तो ये याद रखें कि रीजनरेटिव करो तो आपकी एफिशिएंसी ज्यादा ही होगी सिंपल से। तो A is the right answer, A is the right answer. कुछ मर्जी कर लो, आपकी रीजनरेटिव अगर कर दिया तो आपकी सिंपल रैंकाइन साइकिल से तो एफिशिएंसी बढ़ेगी ही बढ़ेगी, ज्यादा होगी ही होगी। Reheat cycle in steam power plant is used to, reheat क्यों करते हैं भाई, हमने क्या फायदा, हमें तो हमें अपना फायदा देखना है। क्या करें, utilize heat of flue gases, increase, uh, thermal efficiency, improve condenser performance या रिड्यूस लॉस ऑफ हीट। तो भाई रीहीट करते क्यों हैं, हमने क्या करना है कि दुब-, अ, मेरे पास टरबाइन में से आ रहा है, ये बॉयलर है, बॉयलर में से आगे टरबाइन में जा रहा है और टरबाइन में जाके आगे क्या करते हैं, इसको दोबारा फिर गर्म करते हैं, दोबारा फिर गर्म करते हैं और फिर से हम टरबाइन के ऊपर स्ट्राइक कराते हैं, तो हमारे पास रीहीट होता है। रीहीट होता है तो उससे हमारे पास एफिशिएंसी इंक्रीज होती है, तो हम increase in thermal efficiency, thermal efficiency increase होती है, याद रखें। Mercury is a choice with steam in binary vapour cycle. तो भाई साहब, अ, बाइनरी वेपर साइकिल आपने पढ़ा है या नहीं मुझे नहीं पता, लेकिन अगर आपने नहीं पढ़ा तो पहले वो पढ़ लें, क्योंकि उसमें हमारे पास पूरी डिटेल आती है कि हमारे पास अलग से एक सिस्टम बनता है जिसके अंदर हम क्या करते हैं, मरकरी रखते हैं और इसको गर्म करते हैं और उससे हम क्या करते हैं आगे यूज करते हैं टरबाइन के ऊपर। ये अलग है बेटा, बाइनरी है, दो साइकिल यूज होते हैं, तो यहाँ समझाना थोड़ा मुश्किल है, प्लीज सर्च करें, पहले इसके ऊपर पढ़ लें। तो हमारे पास क्या होगा, मरकरी क्यों यूज करते हैं, higher critical temperature and pressure. हाँ, एक ये भी आपने चेक करना है कि क्रिटिकल टेम्परेचर एंड प्रेशर कितना है मरकरी का। ये होती है क्यूरियोसिटी जब आप सर्च करना स्टार्ट करोगे और उसके ऊपर पढ़ना स्टार्ट करोगे। Higher saturation temperature, relative low vapour, vaporisation pressure, तो ये सब कुछ होता है मरकरी के पास, ये सब कुछ होता है। Economiser is use to heat. Economiser क्यों यूज करते हैं, तो भाई सिंपल सी बात, इकोनोमाइजर कहाँ होता है, फीड वाटर को गर्म करने के लिए, पानी को गर्म करने के लिए, ठीक है। तो हमारे पास क्या है, एयर के लिए नहीं, फीड वाटर के लिए यस, फ्लू गैस के लिए नहीं है, तो ये B is the right answer, B is the right answer. The draught which a chimney produce is called.
तो ठीक है, हमारे पास ड्रॉट जो बनता है उसको क्या कहते हैं, induced draught, natural draught, forced draught या बैलेंस। तो नेचुरल ड्रॉट होता है, ठीक है, जो चिमनी अकेली बनाती है, चिमनी अकेली बनाएगी उसको हम नेचुरल बोलेंगे। Okay, natural. The draught produced for a given height of the chimney and given mean temperature of the chimney gases. तो हमारे पास ये क्या कहता है, उस पर क्या इफेक्ट पड़ेगा, देखो decreases with increase in outside air temperature. तो हमारे पास ये है भाई साहब, ये चिमनी है हमारे पास, मान लीजिए ये चिमनी है और बाहर का टेम्परेचर है, यहाँ का टेम्परेचर मान लीजिए ज़्यादा हाई है तो हम ऐसे कोई भी टेम्परेचर 500 डिग्री मान लेते हैं, ठीक है, 500 डिग्री टेम्परेचर है, बाहर का अगर मान लेते हो 40 डिग्री है, इस तरह से। अब अगर बाहर का चेंज होगा, मान लीजिए बढ़ेगा, तो हमारे पास फायदा है या नुकसान है, अगर कम होगा तो क्या होगा, तो ये हमें पूछा गया। तो decreases with increase in outside air temperature, तो बढ़ेगा तो हमारे पास डिक्रीज होगी, ठीक है। Increase with increase in outside air temperature, remains the same और मे इंक्रीज और डिक्रीज, ये दोनों तो ऑप्शन है ही नहीं, ये दोनों ऑप्शन तो है ही नहीं। तो हमारे पास क्या है कि ड्रॉट कम होगा अगर हम टेम्परेचर बढ़ा देंगे। देखिए आपस में जितना डिफरेंस ज्यादा होगा ना उतना फायदा है, आपस में जितना डिफरेंस ज्यादा। तो भाई साहब सीधी सी बात बताऊं, ये मेरे पास लकड़ी पड़ी है, एक लकड़ी है, यहाँ पे बॉल रखी है, ये जितना ऊपर उठाओगे ना इस लकड़ी को, बॉल उतनी तेज भागेगी, ये तो मानते हो। ये देखो मैं इस तरह से लकड़ी रख दूं, अब देखो बॉल तेज भागेगी, मतलब डिफरेंस जितना ज्यादा होगा आपस में उतना ज्यादा बॉल तेज भागेगी। यही यहां भी है, यहां अगर 50 डिग्री कर दोगे ना तो आपस में 450 का हो गया ना, इसका डिफरेंस कितना हुआ 450 का, और यहाँ कितना था, यहाँ था 460 का। तो भाई बढ़ेगा टेम्परेचर बाहर का तो डिक्रीज हो जाएगा। तो हमारे पास A is the right answer. Okay, next है हमारे पास for the induced draught the fan is located. तो फैन कहाँ लगाते हैं इंड्यूस के लिए, near the bottom of the chimney, near the bottom of furnace, at the top of the chimney, anywhere permissible. तो देखिए टॉप पे तो लगाते ही नहीं है, एनीवेयर नहीं हो सकता, near the bottom of the furnace या चिमनी, तो near the bottom of chimney हम लगा देते हैं, चिमनी के पास हम क्या कर देते हैं, हम इंड्यूस करते हैं, उसको इंड्यूस करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, in case of impulse steam turbine. तो इंपल्स स्टीम टर्बाइन के अंदर क्या होता है, there is enthalpy drop in fixed and moving blade, there is enthalpy drop moving uh, only in moving blade, there is enthalpy drop in nozzle, none of the above. भाई साहब हमारे पास जो हम देखते हैं कि हमारे पास इंपल्स टर्बाइन है तो वहां पे नोजल होती है, नोजल के बाद हमारे पास यहाँ पे टर्बाइन लगी हुई है, तो नोजल में ही हमारे पास एंथैल्पी ड्रॉप हो जाता है।
इंपल्स के केस में बात करें तो नोजल के अंदर होता है, तो C is the right answer. तो ये इंपल्स के लिए। अब देखिए in case of reaction steam turbine, तो इसके केस में there is enthalpy drop both in fixed and moving blade, there is enthalpy drop only in fixed blade, there is enthalpy drop only in moving blade. तो इसका राइट आंसर है सी, इसके मूविंग ब्लेड में एंथैल्पी का ड्रॉप आता है, मूविंग ब्लेड में एंथैल्पी का ड्रॉप आता है। तो ये क्वेश्चन थे Power Plant के। जल्दी से आपको इस कोर्स को ज्वाइन कर लीजिए अगर आपने नहीं किया है। 14 in 1 combo description box में आपको लिंक मिल जाएगा। Thank you so much.